पवन को ऐसा ये लोग कतरते चले गए। आसनसोल वापस हुआ, बलिया का सपना दिखाया, बलिया वापस हुआ, बिहार का सपना दिया, बिहार से भी उड़ा दिया। और आज वो बच्चा अगर निर्दलीय चला गया तो उसमें से आप लोगों को मिर्ची लगी पड़ी, अरे चैन से रहने दोगे? मनोज तिवारी दोस्त कहाँ से हो गए? वो तो हमसे अगर पूछिएगा पर्सनली तो दुश्मन कैटेगरी में काउंट होते हैं कि पवन सिंह का कैरियर बर्बाद करने में मेरी नजर में, ये मेरा अपना व्यक्तिगत वो है व्यू कि मेरी नजर में उन्होंने ही उनका बर्बाद किया है कैरियर।
कैरियर बर्बाद करना चाह रहे थे पॉलिटिकली।
डेफिनेटली पवन सिंह अगर बिहार में BJP के कहीं से भी टिकट मिल जाता, बिहार में, बिहार के किसी भी कोने से टिकट पवन सिंह को मिल जाता तो उससे स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट बिहार में कोई दूसरा है ही नहीं, नजर ही नहीं आता।
अच्छा, लेकिन जैसे ही रवि किशन से सवाल किया जाता है पवन सिंह के बारे में, हर हर महादेव करके निकल जाते हैं।
हाँ, बहुत गंदे तरीके से उन्होंने हर हर महादेव किया है। देखिए, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। इतना क्या आप लोग पार्टी से डरते हो जी? आप लोग का अपना व्यक्तित्व नहीं है।
कम से कम एक ट्वीट तो आना चाहिए था।
आ? अरे एक ट्वीट कर देते, शुभकामना दे देते, मतलब इतना आपको अपने ओहदे सत्ता का भूख है कि आप अपना चरित्र भी भूल जाते हो कि आपके एक अच्छे कैरेक्टर वाले आदमी तो बनो। आपके लिए पवन जी नचनिया गवनिया होंगे, हमारे लिए और हमारी जनता के लिए, काराकाट की जनता के लिए वो आज के डेट में एक सपना है पवन। पवन नेता नहीं, वहां का बेटा है।
डालमिया नगर बहुत बड़ी फैक्ट्री है और काराकाट में ही आती है, डेहरी ऑनसोन में था, लेकिन उसको बंद कर दिया गया था। क्या पवन सिंह के मैनिफेस्टो में यह भी शामिल है? नमस्कार, जब से पवन सिंह काराकाट सीट से नामांकन करते हैं और निर्दलीय वहां पे चुनाव लड़ने का ऐलान करते हैं, तब से उनके साथ एक पिलर की तरह खड़ा रहने वाली है, उनके साथ कैंपेन करने वाली महिला विकास मंच की veena manvi जी हमारे साथ हैं। काराकाट की हर गलियों में घूमने वाली, उनके साथ पवन सिंह के साथ मतलब मीटिंग में सभा हो, हर चीज को संबोधित करने वाली veena manvi से जानेंगे कि वहां पे ग्राउंड पे चल क्या रहा है। क्या पवन सिंह के वो देखने के लिए जो भीड़ आ रहा है, क्या वो भीड़ वोट में तब्दील होगा या सिर्फ देखने के लिए एक फैन के रूप में आ रहा है? सबसे पहले स्वागत है मैम।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई।
जिस तरह से लोग बोल रहे हैं कि पवन सिंह एक स्टार हैं और लोग जो भीड़ लगा रहे हैं वो एक स्टार को देखने के लिए है, वोट का उससे कोई लेना देना नहीं है, क्या लगता है आपको?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। एक्चुअली जब हम मुखिया से मिल रहे हैं, सरपंच से मिल रहे हैं और वहाँ के लोकल जनप्रतिनिधि से मिल रहे हैं, तो जो उनका व्यू आ रहा है उसे ही हम सच मान रहे हैं।
हाँ। हम्म।
युवा तो अपने जोश में है, युवा का जोश एक अलग जोश है, लेकिन जो जनप्रतिनिधि लोग जो बात बोल रहे हैं ग्राउंड लेवल पे, उसे हम सीरियसली में ले रहे हैं, उसे लेना भी चाहिए सीरियस में।
हम्म। हम्म। अच्छा। हाँ।
एक
क्या लगता है जिस तरह से महिलाओं का समर्थन आ रहा है, तमाम जीविका हो या बहुत सारी महिलाएं भी आ रही हैं, कुछ लड़कियां पवन सिंह को पकड़ कर रोने तक लग रही हैं, तो ये कैसा मतलब कैसा माहौल है वहां?
देखिए, दुख बहुत है, दर्द बहुत है वहां पे। और पवन चूंकि पहले भी समाज सेवा करते रहे हैं, लड़कियों की शादी में मदद करना, ये करना, वो करना, ये सब उनका समाज सेवा दिखता था पहले भी, जब वो अपना राजनीतिक क्षेत्र में नहीं आए थे तो।
हम्म। हम्म।
तो जब वो देखते हैं तो लोग भावुक हो जा रहे हैं उसे देखते के साथ। और खासकर जो कलाकार टाइप के लोग हैं, जो बहुत दिन से सिंगिंग में है, डांसिंग में है, फिल्म में, जो सपने संजो रहे हैं, तो उनको पवन जी उनके लिए भगवान है, तो वो देखते के साथ भावुक हो जा रहे हैं उनके।
अच्छा, जिस तरह से भोजपुरी के तमाम कलाकार स्टेज पर जब थे तो पवन सिंह कह रहे थे कि भोजपुरी के कलाकारों से जितने बहन बेटियों का हो सकता है उतने बहन बेटियों का शादी का जिम्मा इन कलाकारों को लेना होगा, और उस स्टेज पर अंकुश राजा से लेकर तमाम भोजपुरी कलाकार।
भाई बहुत दिन से तैयारी कर रहे हो और तैयारी कर करके थक चुके हो, चाहते हो फ्री में तैयारी करना आगे, तो ऑफिसर्स एकेडमी के यूट्यूब चैनल पे चले आइए। चौबीसों घंटा भारत का नहीं दुनिया का पहला चैनल जो चौबीसों घंटा फ्री पढ़ा रहा है। सब्सक्राइब कीजिए ऑफिसर्स एकेडमी और हमारे साथ निःशुल्क पढ़िए। बहुत बहुत धन्यवाद।
कलाकार थे और वो लोग समर्थन भी कर रहे थे। रोजगार पर भी बात कर रहे हैं पवन सिंह। हालांकि पवन सिंह ज्यादा तो नहीं बोलते हैं, लेकिन जब स्टेज पर आ रहे हैं तो वही एक मतलब फिल्मी पवन सिंह टाइप से लग रहे हैं। क्या लगता है कुछ कर पाएंगे?
नहीं नहीं, बिल्कुल कर पाएंगे। आप एक बात बताइए ना, वो बंदा तो जो बोल रहे हैं वो बैलेंस बोल रहे हैं और सारी चीजें वो बोल ही रहे हैं। ऐसा नहीं कि एक दो बार अगर नहीं बोले होंगे, लेकिन जब भी उनसे मीडिया पूछती है कि आपका मैनिफेस्टो क्या है तो पूरी चीजें गिनाते हैं। अभी भी उन्होंने कल ही पोस्ट कर दिया था अपने पेज से कि मोदी जी आ रहे हैं और कल डालमिया नगर के पे बातें हो सकती हैं, तो वो भी मेरी वजह से ही होगा, क्योंकि भाई हमने ही मुद्दा छेड़ा है।
बिल्कुल।
आज जिस काराकाट को कोई जान नहीं रहा था, उस काराकाट की धरती पे बड़े-बड़े दिग्गज लोग, फलाना था ढिमकाना तो ये तो वो, जो उधर का रास्ता भी नहीं देखे थे, दिग्गज लोग तो रास्ते नहीं देखे थे, अलग बात थी। वहां के मंत्री जो जीते हुए सांसद हैं वो खुद भी वहां का रास्ता नहीं जानते थे गली गली।
हम्म, बिल्कुल।
आज उनकी मजबूरी हो गई कि गली गली घूमना पड़ रहा है, कहीं कहीं से गाली खा के वापस आ रहे हैं वो लोग।
डालमिया नगर बहुत बड़ी फैक्ट्री है और काराकाट में ही आती है, डेहरी ऑनसोन में था, लेकिन उसको बंद कर दिया गया था। क्या पवन सिंह के मैनिफेस्टो में यह भी शामिल है?
बिल्कुल शामिल है उस, और इसमें ये मेन है हमारा मुद्दा डालमिया नगर, और इस पे वर्कआउट होना चाहिए, क्योंकि इतने सारे वहां आप नहीं गए ना, मैं गई हूँ वहां ग्राउंड लेवल पे।
हम्म। हम्म।
डालमिया नगर के क्वार्टर्स जो थे उसमें जो परिवार रह रहे हैं अभी तक, वो परिवार को अब खाली करने बोला जा रहा है और लोग खाली कर भी रहे हैं। लेकिन वो उनका कहना है लोगों का कि हमें सैलरी मिल जाए, इतने दिन जो फैक्ट्री बंद कर दिया आपने अचानक से, और तो इतने लोग सड़क पे आ जाएंगे, तो क्या इसका कोई माई बाप नहीं? ये काम किसका था? जो पिछले सांसद अभी रहे हैं उनका काम था कि नहीं था कि इन, इन लोगों की जान बचाए? तो आपको लगता है जो इतना शोषित हो गया है व्यक्ति, वो फिर वही सांसद चुन के लाएगा? वो कभी नहीं लाएगा।
लेकिन वो सांसद तो पवन सिंह को गंभीरता से लेते ही नहीं है। उनका कहना है कि पवन सिंह नचनिया बजनिया है और वही करा भी रहे हैं भोजपुरी के कलाकारों को बुलाकर।
उनके लेने ना लेने से हमें क्या फर्क पड़ना है, ये बताइए।
हम्म।
आपके लिए पवन जी नचनिया गवनिया होंगे, हमारे लिए और हमारी जनता के लिए, काराकाट की जनता के लिए वो आज के डेट में एक सपना है पवन।
हम्म।
पवन नेता नहीं, वहां का बेटा है। जहां जा रहा है माँ का आशीर्वाद मिल रहा है, भाभियों का आशीर्वाद मिल रहा है, बहनों का आशीर्वाद मिल रहा है, बुजुर्ग का। देखिए ना, एक एक बुजुर्ग जो बोल रहे हैं बातें कि वो था तो क्या किया, अभी पंद्रह साल वहां क्या हुआ, तो बदलाव होना चाहिए ना। हम जनता से यही बोल रहे हैं कि पंद्रह साल आपने दूसरे को समय दिया, एक बार किसी नए चेहरे को समय देके देखिए ना, नहीं होगा तो पांच साल बाद हटा दीजिएगा, आप ही के हाथ में तो सब चीज है। बदलाव तो काराकाट में होगा कम से कम।
बिल्कुल।
पवन सिंह का जब भी बात आता था पहले, जब आप उनके निजी जीवन में थी, तो पवन सिंह का काफी कटाक्ष कर रही थी, आप उनको घंटा का भी स्टार बोल चुकी थी। लेकिन जब से पवन सिंह नामांकन किए हैं, पवन सिंह के साथ एक पिलर की तरह महिला का अगर देखा जाए, महिला की बात करें तो सबसे मजबूत पिलर महिला में आप ही दिखी हैं उनके साथ। क्या कुछ दिखी कि इतना जल्दी परिवर्तन आ गया?
देखिए, निजी जीवन में हम उनके थे नहीं, लेकिन अब उनके निजी जीवन में हम आ गए हैं, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
जिस वक्त हमारे पास ज्योति जी का फोन आया था, उस वक्त हमने यही कहा था कि काहे का पावर स्टार, घंटा का पावर स्टार, अपना चीजों को रायता समेटो, यही बोला था।
हम्म। हम्म।
हमारा ये पार्ट था, काउंसलिंग था, जो महिला विकास मंच परिवार जोड़ने का काम करती है, तो उसमें कहीं ना कहीं नेगेटिव काउंसलिंग तो बनता ही है ना।
अच्छा।
लेकिन जब हमारा फेस टू फेस बातें हुई, टेबल टॉक हुआ, तो उसके बाद तो सारी चीजें अच्छी हो गई।
अच्छा।
तो जब तक किसी चीज को आप कुरेदते नहीं है, पहुंच नहीं थी तो कुरेदना तो पड़ता, तो आप ही के सोशल मीडिया के थ्रू हमने आवाज उठाई, फिर पवन भाई ने हमें बुलाया और चीजें सुधरी, और आज सुधर के इतना सुधरा कि ज्योति जी आज आपके नजर के सामने है सब।
काफी लोग ये भी कहते हैं कि ये भी जो हुआ है वो चुनाव के लिए हुआ है।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये गलत है। देखिए, लोगों का काम कहना है और जो कह रहे हैं उनको कहने दीजिए। हर बात सच नहीं होती है, कुछ बात धरातल पे अलग होती है, दुनिया को दिखाने के लिए कुछ और होता है।
हम्म।
लेकिन अभी की जो, जो चीज दिख रहा है वही है। मैदान में पवन भी है, बीवी भी है, दीदी भी है, माँ भी है, सब है मैदान में। ऐसा कुछ घबराने की जरूरत नहीं, और दोस्तों का साथ भी है।
बिल्कुल। दोस्तों का साथ है, मानती हैं आप?
बिल्कुल। अरे
लेकिन पवन सिंह जिस दोस्त की बात कर रही हैं, उन दोस्तों के लिए 10-12 साल से कैंपेन करते हुए नजर आ रहे थे। जैसे मनोज तिवारी की बात करें तो उनका कहना था कि पवन सिंह को BJP में हम ही लाए हैं।
मैंने ये कब कहा कि मनोज तिवारी उनके दोस्त हैं?
दोस्त तो हैं मनोज तिवारी।
जो दोस्त अभी खड़े हैं वही उनके दोस्त हैं। उनके जीवन के में एक कर्ण टाइप का दोस्त है जिसका नाम दीपक है, वो आज वहां खड़े हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
विक्की जी वहां खड़े हैं, जो दोस्त हैं उनके वो वहां खड़े हैं। मनोज तिवारी दोस्त कहाँ से हो गए? वो तो हमसे अगर पूछिएगा पर्सनली तो दुश्मन कैटेगरी में काउंट होते हैं कि पवन सिंह का कैरियर बर्बाद करने में मेरी नजर में, ये मेरा अपना व्यक्तिगत वो है व्यू, कि मेरी नजर में उन्होंने ही उनका बर्बाद किया है कैरियर, डेफिनेटली।
हम्म। कैरियर बर्बाद करना चाह रहे थे पॉलिटिकली।
आज क्या है, मोदी जी को थोड़ी पता था सारी बात पवन के बारे में, ना जेपी नड्डा जी को पता था, ना अमित शाह जी को पता था। निचले लेवल के लोग आपस में बैठे तो क्या होता है जेलस में कि हमसे बेटर कोई ऊपर नहीं पहुंच पाए, उसके जेलस में इनको पवन को ऐसा ही लोग कतरते चले गए।
हम्म। हम्म।
आसनसोल वापस हुआ, बलिया का सपना दिखाया, बलिया वापस हुआ, बिहार का सपना दिया, बिहार से भी उड़ा दिया।
हम्म।
और आज वो बच्चा अगर निर्दलीय चला गया तो उसमें से आप लोगों को मिर्ची लगी पड़ी, अरे चैन से रहने दोगे?
मतलब उनके अपने ही लोग नहीं चाह रहे थे कि ज्यादा ऊपर आए।
हाँ, अपने ही लोग नहीं चाह रहे थे। आज पवन सिंह अगर बिहार में BJP के कहीं से भी टिकट मिल जाता, बिहार में, बिहार के किसी भी कोने से टिकट पवन सिंह को मिल जाता, तो उससे स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट बिहार में कोई दूसरा है ही नहीं, नजर ही नहीं आता।
अच्छा।
ये बताइए।
जिस रवि किशन के लिए पवन सिंह गा, गाना गाते हैं कि अब की बार रवि किशन भैया के जितावे के बाद, और सांसद बनावे के बाहो, और काफी ट्रेंडिंग में था वो गाना और उसका असर भी हुआ कि रवि किशन जीत भी गए थे। लेकिन जैसे ही रवि किशन से सवाल किया जाता है पवन सिंह के बारे में, हर हर महादेव करके निकल जाते हैं।
हाँ, बहुत गंदे तरीके से उन्होंने हर हर महादेव किया है। देखिए, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। इतना क्या आप लोग पार्टी से डरते हो जी? आप लोग का अपना व्यक्तित्व नहीं है।
कम से कम एक ट्वीट तो आना चाहिए था
आ? अरे एक ट्वीट कर देते, शुभकामना दे देते, मतलब इतना आपको अपने ओहदे सत्ता का भूख है कि आप अपना चरित्र भी भूल जाते हो कि आप एक अच्छे कैरेक्टर वाले आदमी तो बनो कि हाँ भाई कभी तो मेरे जीवन में रहा है, कभी तो मेरे लिए पवन ने भला किया है, कभी तो मेरे क्या इलेक्शन के कैंपनिंग में आके उसने वो मेरे लिए खड़ा रहा। एक शुभकामना दे देते। मनोज तिवारी ने वो एक इंटरव्यू में मैंने देखा कि हाँ चलिए मेरी शुभकामनाएं है, वो पावर स्टार है, कुछ तो भला बोला मनोज तिवारी ने।
कि पावर स्टार हैं, बिल्कुल।
ये तो ऐसे ऐंठ के हर हर महादेव बोले जैसे लग रहा है कि कुछ बोल देते तो मोदी जी गोलियां मार देते रवि किशन को। इतना डर होता है कहीं? मतलब पार्टी में होने का मतलब आदमी अपना व्यक्तिगत वो भूल जाए, व्यक्ति क्या है, बहुत गलत तरीके से किया, वो हमें बिल्कुल अच्छा नहीं लगा।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you so much.
तो बाकी आप देख रहे थे ये पवन सिंह के साथ शुरुआत से हैं और जिस तरह से इनमें जोश है उसी तरह पवन सिंह को लेकर काराकाट में भी जोश है। हालांकि अभी मोदी जी से लेकर राजनाथ सिंह, जेपी नड्डा, अमित शाह, सारे लोग कहीं ना कहीं उपेंद्र कुशवाहा के लिए कैंपेनिंग चालू कर दिए गए हैं, चालू कर दिए हैं। और इधर से पवन सिंह भी खेसारी लाल यादव से लेकर ऐसा भोजपुरी का कोई सुपरस्टार नहीं बचा होगा BJP पार्टी वालों को छोड़कर जो वो काराकाट में नहीं उतर रहे हैं। तो दोनों तरफ से तैयारी पुरजोर है, बाकी किसकी विजय होती है ये देखने वाली बात होगी और काराकाट की जनता डिसाइड करेगी। बाकी आप क्या कुछ सोच रहे हैं इस पूरे वीडियो के बारे में अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। आप देख रहे थे KABIL News.